बहुत सारे इन्वेस्टर्स का ये कहना है कि वो जब कोई शेयर BSE में बाई करने जाता है तब अचानक वो शेयर NSE से बाई हो जाता है, और जब वो NSE में कोई स्टॉक सेल करने जाता है तो वो स्टॉक BSE में सेल हो जाता है। ये काफी कंफ्यूजिंग करने वाला चीज है एक बिगिनर इन्वेस्टर के लिए। देखिए, ऐसे बिल्कुल ही होता है और ऐसे होने का कारण है खुद SEBI. SEBI ने 2020 को एक सर्कुलर जारी किया था जिसके अनुसार इन्वेस्टर स्टॉक्स को बाई करे या सेल NSE पे या BSE पे, Stockbroker का ये काम है कि उसको बेस्ट अवेलेबल प्राइस पे ही एग्जीक्यूट करवाए। इस रूल के चलते कोई भी Stockbroker अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स में किसी एक्सचेंज का प्रेफरेंस सेट नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, आपने टाटा मोटर्स का स्टॉक BSE से 420 रुपीज में बाई किया और टी प्लस टू डे के बाद जब आप उसको सेल करने जाएंगे BSE पे, उसका प्राइस है 422 रुपीज, NSE पे 425 रुपीज। अब ब्रोकर का काम है शेयर को 425 में NSE में सेल करवाए, ना कि 422 में BSE पे। यहाँ एक बात नोट करना जरूरी है, ब्रोकर को इस प्रोविजन का पालन सिर्फ डिलीवरी में ही करना है, इंटरडे पे नहीं। इस सर्कुलर को अगर और डिटेल में जानना चाहते हो तो इस लिंक से जान सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है।